नमस्ते दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त भगवदी प्रसाद पूरेट इल्वकेट और आज हम समझेंगे कि SDO महोदय ने अगर कोई केस खारिज कर दिया है तो उसकी दो जगह अपील हो सकती है देखिए SDO और SDO में अंतर होता है इसके लिए में आपको अलग से वीडियो बना कर समझा दूँआ लेकिन यहाँ पर हम समझ रहे हैं कि SDO महोदय जो है उनके द्वारा अगर कोई केस खारिज कर दिया जाता है तो उसकी अपिले दो जगह होती है तो इस ग्राप के माध्यम स एक नाम है शामलाल दूसरा नाम है रामलाल यह कमिशनर महोदय अर्थात आयुक्त महोदय की न्याला है यह कलेक्टर महोदय की न्याला है यह उपखंड अधिकरी महोदय अर्थात SDO महोदय की न्याला है और इसको माल लेते हैं तेसलदार महोदय या नायप तेसलदार महो अब एसी स्टिति में इस कबज़े की प्राप्ति के लिए यह रामलाल जो है ये क्या करेगा रामलाल को नोटिस जारी करेंगे दोनों पक्षों की सुनवाई करने के बाद में अगर रामलाल की जब्यां कि हाँ वास्तों में ये जमीन जो है या इस रामलाल की जमीन है तो तेसिला दर्म होदे आदेश पारित करते हुए इस जमीन का जो कबजा जो शामलाल के पास में वह कबजा इस रामलाल को दिलबा देंगे ठीकिए अब एसी स्तिती में शामलाल जो है या जो तेसल दर मोहोदे न आदेश पारिट किया है उससे दुखी रहता है उससे विथित रहता है तो एसी स्तिती में ये शामलाल क्या करेगा उप खंड अधिकारी मोहोदे अर्थात S.D.M.D. की झालाय में प्रथम अपील पेश कर सकता ह जो की मद्यप्रदेश भूरा सहिता की धारा चुम्मालिज की उपधारा एक का पेरा नंबर का के तहत यहाँ प्रतम अपील पेश कर सकता है ठीक है कहाँ पर उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष अब एस सी स्तिति में क्या होता है जिसे इस शामलाल ने उपखंड अधिका पत्र भीजा जाएगा दोनों पक्षों की सुनवाई की जाएगी और दोनों पक्षों की सुनवाई करने के बाद ने यदि उपखंड अधिकारी महोदय के द्वारा उस अपील को निरस्त कर दिया जाता है या उस अपील को स्विकार कर दिया जाता है तो ऐसी स्तिति में उ हो सकता है या उसको सिकार करने की इस्तिती में भी हो सकता है तो अगर ये उस अपील को खारिश कर देते हैं तो ऐसी इस्तिती में ये शामलाल जो है ये द्विती अपील कमिशनर महोदय के समाक्षप पेश कर सकते हैं जो की मध्यप्रदेश भूराज सहिता की धारा चम्वालिस की उप धारा दो का पेरा क्रमांग का अनुसार कमिशनर महोदय को द्विती अपिल प्रस्तूत कर सकते हैं तो अब तो यह हुआ कि जो पहली अपिल जो पेश हुई जिसे माल लिया जाए कि यहाँ पर कौन सा आदेश हुआ था उपखंड अधिकारी महोदय ने तेसल दर महोदय के आदेश के विरुद अपिल सुनी थी अर्थाद प्रथम अपिल सुनी थी और प्रथम अपिल में अगर कोई आदेश होता है चाहे वह खारिज का आदेश हो या उसको स्विकार करने का आदेश हो तो उसके विरुद द्विती अपिल जो होगी वह कमिशनर महोदय को होगी ठीके अब हम समझेंगे कि उपखंड अधिकारी महोदय अर्थाद एसडियो महोदय के आदेश की एक और अपिल कहां हो सकती है अब देखिए जिसे मान लिया जाया कि यह रामलाल है और यह जमीन जो है यह इस रामलाल की जमीन है लेकिन तुरूटी वस अर्थाद गलती से यह जमीन जो है यह इस श्यामलाल के नाम पर हो जाती है तो ऐसी स्थिति में यह रामलाल जो है ये क्या करेगा कि मद्यप्रदेश भूर असने ताकि धारा 115 के तहद उपखंड अधिकारी मोधे के समक्ष है तुरूटी सुधार है तू आवेदन पेश करेगा ठीक है अब पहले आवेदन का पेश हुआ था तेसिलदार या नायब तेसिलदार मोधे के समक्ष लेकिन या तूटी सुधार का जो आवेदन है इसके सुनवाई करने का अधिकार जो है या उपखंड अधिकारी मोधे अर्थात S.G. मोधे को है इसलिए रामलाल ने जो आवेदन पेश किया है तूटी सुधार के लिए कि मेरी जमीन जो है इस शामलाल के नाम पर हो गई है भी नोटिस जारी करेंगे और दोनों पक्षों की सुन्वाई करने के बाद में अगर उप्खंड अधिकारी महोदश है यह मान लेते हैं कि हाँ वास्तों में यह जमीन यह इस रामलाल की है इसलिए इस रामलाल की जमीन इसको वापस से यह रामलाल के नाम पर किया जाये सरकारी कागज में ठीक है और यदि उपखंड अधिकारी मोदे यह माल लेते हैं कि नहीं यह तो वास्तों में इस शामलाल की ही जमीन है और किसी प्रकार की कोई त्रूटी नहीं हुए और उस केस को अगर खारिज कर देते हैं तो ऐसी इस्तिती में भी उस आदेश के विरुद जो है कहां पर अपील होगी तो मेरे केने का आशे यह है कि उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष अगर इस प्रकार का कोई भी आवेदन आता है और उस आवेदन पत्र को या तो इनके द्वारा स्विकार कर दिया जाता है या उसको खारिज कर दिया जाता है तो ऐसी इस्तिती में उस आदेश के होगी वह मद्यप्रदेश भूराज सेंता की धारा चुम्मालिस की उपधारा एक का पेरा गह के अनुसार कलेक्टर महोदय को प्रथम अपील होगी तो यहां पर हमने यह समझा कि अगर माल लिया जाया कि कोई आवेदन पत्र जो है वह तेसिलदर महोदय या नायर तेसिलदर महोदय अर्थात उपखंड अधिकारी महोदय जो है इनके किसी अधिनस्त राजस अधिकारी के समक्ष पेश हुआ है और किसी अधिनस्त उपखंड अधिकारी महोदय के किसी अधिनस्त राजस अधिकारी ने कोई आदेश पारित किया है और उस आदेश से व्यथित होकर अ और अगर कोई आवेदन पत्र जो है सीधे सीधे उपखंड अधिकारी महवदय के समक्ष पेश हुआ है और उस आवेदन में अगर उपखंड अधिकारी महवदय ने किसी प्रकार का कोई आदेश पारित किया है चाहे वह स्विकार का आदेश हो या निरस्ति का आदेश हो तो उस आदेश के विरुद जो प्रथम अपील होगी वह कलेक्टर मवदय को होगी ठीके तो मैं विश्वा सरकता हूं कि आज के वीडियो आपको समझ में आ गया होगा अच्छा लगाओं तो वीडियो को लाइक कर दीजे अधिक सेधिक लोगों तो शेर कर दीजे फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जहीं जेवार